नमस्कार दर्शकों, आपका स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ Arzoo Dubey. क्या आप जानते हैं कि किस श्राप की वजह से राधा-कृष्ण एक दूजे के नहीं हो पाए थे? भगवान श्री कृष्ण की अनेक लीलाओं की साक्षी है मथुरा नगरी। यहाँ कदम कदम पे भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं से जुड़ी कथाओं के प्रमाण आपको देखने को मिल जाएंगे। दर्शकों, हिंदुओं में देवी राधा और भगवान श्री कृष्ण को प्रेम का प्रतीक माना गया है। हिंदू धर्म में बहुत सारे देवी देवताओं को पूजा जाता है। श्री कृष्ण भगवान और देवी राधा को हिंदू धर्म में विशेष स्थान दिया गया है। ऐसा कहा जाता है कि श्री कृष्ण भगवान विष्णु अवतार थे और वहीं देवी राधा लक्ष्मी स्वरूपा थी। वास्तव में भी राधा-कृष्ण से जुड़ी कई कथाएं हमें सुनने को मिल जाती हैं कि राधा-कृष्ण ने एक दूसरे से कभी विवाह नहीं किया था। शास्त्रों में कई संबंध में कई धारणाएं प्रचलित हैं। कोई कहता है कि राधा ही कृष्ण का स्वरूप थी, तो कोई कहता है कि राधा उनकी आत्मा थी। ऐसा कहा जाता है कि भगवान श्री विष्णु को श्राप मिला था कि उन्हें अपने हर अवतार में अपने प्रेम से अलग होना होगा। मगर सभी ये भी जानना चाहते हैं कि आखिर ऐसी क्या वजह थी जिसकी वजह से राधा और कृष्ण का विवाह नहीं हुआ था। तो आइए जानते हैं कि आखिर क्यों राधा और कृष्ण का विवाह नहीं हुआ था, क्यों दोनों एक दूसरे से अलग थे। राधा और कृष्ण का प्रेम किसी वासना और शारीरिक इच्छाओं के संबंध से शुद्ध था। राधा और कृष्ण का विवाह नहीं हुआ, लेकिन वह प्रेम दिव्य और आध्यात्मिक थे। वह एक दूसरे के बहुत बड़े भक्त थे और कृष्ण राधा के साथ धरती पर आए थे कि पूरी दुनिया को वो सच्चे प्यार का अर्थ समझा सके, पूरी दुनिया को सच्चे प्यार का महत्व बता सके। दुनिया को सच्चे प्यार का अर्थ बताने के लिए किसी रिश्ते, लगाव या किसी भी इच्छा की आवश्यकता नहीं होती। दर्शकों, फिलहाल के लिए बस इतना ही। जल्द मिलेंगे आपसे। धन्यवाद।